नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब तो दोस्तों आज बात करेंगे कि सपने में स्कूल देखने का क्या मतलब होता है देखिए और लड़ी में इस पे एक वीडियो बना रखा है लेकिन वो वीडियो काफी पुराना है और उस समय चुकि मैंने वीडियो बनाना स्टार्टी कि है कि सपने में बार बार स्कूल जाते देखते हैं वे देखते हैं भुद को पड़ते देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है फेले मैंने अपने पोस्त किया था यदि आपक तो सवाल पूछणा हाले तो मैं जल्दी में बनान की बने लोगी लेकिन उसमें कम से 15혹 चारा लोगों ने इसी चीज़ को पूछा कि हम आज भी सपने में स्कूल जाते हैं या सपने में हम कॉलज को देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है तो देखिए बहुत हद तक अगर इस सपने की बात की जाए तो यह एस्ट्रोलाजिकल कम होता है और यह साइकलाजिकल रीम होते हैं साइकलाजिकल रीमन के फुशेव बड़क अप्रचु जरूरी नहीं है कि हर इंसान की सिचट्याशन सेव और तो उसी एक्साइकलुजिकल सिचट्याजमिशिशन भी नहीं ऐसे तक हो सकता है कि आप अपनी जिंदगी में कोई बहुत सह बस्टे आपको कुछ life आपको कुछ ऐसे lessons दिखा रहे हैं, कुछ ऐसे चीज़ें सिखा रहे हैं, जो आपकी लिए नहीं हो, या आप अपने आपको उन परिस्तितियों में, मुश्किलों में पा रहे हैं, तो यह जो सपना है, या आपको जो subconscious mind वो आपको बता रहा है, कि आपको अपनी वास्टरिक जिंदगी में अपने ग्यान को बढ़ाने और अपनी वास्टरिक जिंदगी के उन इश्यूस पर ध्यान देने की जुरूत है जहां आपका ग्यान कम है या अर्थात आपको new learning की नवीन ग्यान को अरजित करने की आविशक्ता जादा है देखे स्कूल है वो प्लेस होता है जहां पर हम बच्पन में पढ़ते थे और बहुत सारी यादें वहां की जुड़ी होती है क्योंकि उस समय के जो दोस्ती होती है वो किसी स्वार्थ पर नहीं बन थी आज हम किसी को फ्रेंड बनाते हैं तो पहले हम यह सोचते हैं कि इसका क क्या benefit होगा हमारे लिए यह हमारे लिए कितना useful है यहे इसका क्या स्टेटhh है लेकिन जब हमारी बच्पन में जो दौस्ती होती थी उसमें यह चीजे anती ही नहीं थी, जो हमें अच्छा लगता था, जिसे हमें बात करना अच्छा लगता था, हम उससे दोस्ती रखते थे, तो कितनी बार, जो हमारी जो सबसे best place होता है, कहते हैं, जहां तुमने सबसे खुशियों भरापल अपने जिंदेगी का जिया होता है, वो चीजें भी सपने में आती हैं, तो ऐसा भी होता है कुछ लोगों के साथ, क्योंकि स्कूल का टाइम बहुत अच्छा रहा हो, तो जब भी उनका जो माइंड है, वो किसी टेंशन से गुजरता होगा, तो जो उनका सबकॉंशिस माइंड है, वो उनको स्कूल के सपने हैं, कॉलेज के सपने दिखा कर, उनके जो टेंशन है, उनके माइंड पर बर्डन है, उसको रिउस करने का प्रयाज करता है, यह एक नाच्रल प्रॉसस है, अगर ब्रेन ऐसा नहीं करेगा, तो बहुत बार ऐसा होता है, क आपके टेंशन को, आपके इंग्जाइटी को कम करता है, किसी खुशनुमा चीज को देखा कर, और किसी खुशनुमा जगे पर ले जाकर, जहां आपको खुशी बलती है, इसके अलावा, और वे बहुत सारे सिच्विशन हो सकती है, स्कूल देखने की, जैसे कि यदि आप हैं, कि आप अपने स्कूल में और आप अपने स्कूल में फाइनल एक्जाम दे रहे हैं, तो यह जो सपना है बताता है, कि लाइट में आप किसी वास्तिक प्रॉब्लम को, बहुत समझदारी से, बहुत मैच्योर तरीके से हैंडल करने की जरूरत है, हो सकता है, कि कोई समस् इसी हो, जहां पर आपको रियक्ट नहीं करना है, बलकि आपको बहुत ही चालाकी से, समस्दारी से उस परिस्तिती में वर्क करना है, उस और इस तरह का सपना इंडिकेशन देना है, इसके अलावा आप देखते हैं, कि बहुत पुराने स्कूल में, या आप किंडर गाटन स जो को छोटे बच्चों कर स्कूल है, वहां अपने आपको पाते हैं, तो ये सपना बताता है, कि लाइफ में आपको अपने आउटलोग को, लोगों को देखने के तरीके को, लोगों को समझने के तरीके को, बहतरीन बनाने के आविशक्ता हो सकता है, कि आप लोगों को सही रंक से जज नहीं कर पाते हैं या आप बहुत ज़ादा जज करते हैं कितनी बार जो लोग जैसे उन्हें वैसे छोड़ दीजी जज करने की आविशकता ही नहीं है क्योंकि सबसे पहला वर्क तो हमें खुद पर करना चाहिए दूसरों पर वर्क कर भी नहीं सकते जब तक कि व प्रॉब्लम चल रही है आपके वर्क फ्रंट पे आपको उनको कुछ नए बहतरीन प्रयासों के द्वारा उन चीजों को मैनेज करने का तरीका सीखने का प्रयास करना है तो ओवर ओल यह जो सपने होते हैं स्कूल के कॉलेज के वो कहीं न कहीं अपने आपको अपग्रेड क करने न्यू लर्निंग कुछ नया सीखने कुछ नया करने या अपनी जो योगिताएं उनमें विकास करने के वो संगेत करता है इसके अलावेदिया आप देखते हैं कि आपने ट्रिडिशनल स्कूल तो छोड़ दिया है मतलब आपने अपनी स्कूल से बाहर आ रहे हैं अपन जिन्दगी में नया सीखने की जरुत है हो सकता है कि आप अपनी जिन्दगी में खुद को अपग्रेड नहीं कर रहे हैं खुद के लिए टाइम नहीं दिखा रहे हैं या खुद की स्कूल्स को डेवलप नहीं कर रहे हैं तो कोशिश करें आप हर पल कुछ नया सीखते रहे उससे जो आपकी skills हैं वो भी develop होगी और जो बार-बार school आने के सपने हैं school में बैटने के, school जाने के सपने वो भी कम होने लगेंगा साथे साथ आपको इससे एक progress भी अपने life में देखेगी यदि आप अपने लिए self-aware रहेंगे खुद को new learning के साथ आगे बढ़ा दे रहेंगे इसके अलावे थे आप सपने में teacher को देखने थे कि वैसे astrologically teacher को देखना गुरू को देखना बहुत अच्छा होता है लेकिन यदि psychological के लिए बात करूँ तो सपने में teacher को देखना है बताता है कि कहीं न कहीं आप अपने अंदर self-confidence की जो कमी है मतलब खुद के अंदर जो confidence level है उसमें आप कमी महसूस कर रहे हैं तो आपको जीवन में आगे बढ़ने और confidence के साथ आगे बढ़ने के आवशक्ता की ओर दिखादा है इसके लावा कभी-कभी जब हम ensure से किसी चीज़ की मदद चाते है super natural power या पराशक्तियों से कुछ help चाते हैं हम चाते हैं कि कोई शक्ती आके हम इस परिशानी से निकाल लेना तब भी हमें हमारे teachers अपने में निकाए देते हैं कहीं न कहीं यह एक ऐसा dream है जो हमें बताता है कि हमें किसी की help की आवशक्ता अपनी वाशक्तिक जिंदगी में है यह हम अपने confidence को बहुत low महसूस करते हैं तब भी हमेज तरह के सपने आते हैं जिसमें हम अपने teacher को सपने में देखते हैं इसके अलावा जब आप elementary school में कुछ को देखते हैं तो यह सपना बताता है कि आपको अपने outlook को थोड़ा mature परिपक को तरीके पे देखने की सरुरत है यह बहुत जरूरी है आपके लिए कि आप जो भी चीज देख रहे हैं उसको एक wide perspective में देखें बड़े नजरिये के रूप में देखें कि आपकी सिब अपने भले के लिए ना सोच कर दूसरों का भी क्या benefit हो सकता है या win-win condition क्या हो सकती है जिसमें दूसरे को भी परिशानी ना हो और आपका भी नुकसान ना हो इसके अलावा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप अपने college में पढ़ रहे हैं तो यह सपना बताता है कि आपको अपनी जो भी difficult situation है वास्पिक लाइफ में उससे बाहर आने के लिए आपको कुछ नभीन इसको डबलब करने है उस और की आप शकता किया और यह सपना करता है इसके अलावा यदि आप स्कूल में छोटे छोटे बच्चों को देखते हैं आप खुद पढ़ाई नहीं कर रहे हैं बलकि स्कूल में छोटे बच्चों को पढ़ते वे देखते हैं तो यह emotional attachment आपका स्कूल के प्रती या बच्चों के प्रती होता है उसको भी बतात है इसके अलावा यदि सपने में आप देखते हैं कि आप कोई नई language सीख रहे हैं कोई नई भाशा सीख रहे हैं तो यह सपना बताता है कि आपको वास्त्विक जिंदगी में अपने communication skill जो बोलने का तरीका है या लोगों के साथ समबाद स्थापित करने का तरीका है उन्हे इसके आप कह सकते हैं कि बढ़ोत्री की जरूरत है या कुछ नई skill को develop करने की जरूरत है इसके अलावा यदि सपने में आप देखते हैं कि आप math की class में और सवाल कर रहे हैं तो सपना बताता है कि बास्त्विक जिंदगी में आप किसी problem में है आप और आपको एक ऐसा attitude loving attitude अठात समस्याओं को कैसे हल किया जाए उस और अब आपको अपनी ओर focus करना है कि आपको easily सही धंग से decision करना आना चाहिए आपके फैसले सही ले सके जल्दी फैसले ले सके और साती साथ जो समस्याओं है उनको आप सही धंग से handle कर सके इसके अलावा आप यदि यह सपना देखते हैं कि अपका classroom आपको कहीं नहीं विल रहा तो यह real life में आप शायद कुछ miss कर रहे हैं अपने goal को सही धंग से देख नहीं पा रहे हैं उस और यह सपना बताता है कि जो भी प्लांट जो भी चीज़ें आप बास्रित जिन्दगी में सोच रहें जिन्दगी में आग उस और सफलता की और अग्रिसत हो जाएंगे तो दोस्तो आशा करते हूँ आपको हमारी आज की दिवी जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही रोचिक जानकारी क्लिक रिपाप हमारे चैनल को like, subscribe और share रवाश्य करें तब तक की लिए दोस्तो नबश्यकार